देखिए, कुछ थप्पड़ ऐसे होते हैं जिसकी चोट भले ही कम लगे लेकिन गूंज बहुत तेज सुनाई देती है। ishan kishan ने ऐसा ही एक थप्पड़ मारा है।
क्या बात कर रहे हैं?
नमस्कार, मैं हूं रौनक, Run Tantra में स्वागत। अब इसको संयोग बुला लीजिए या फिर कह लीजिए कि ishan kishan ने कमबैक इसी विस्फोटक अंदाज में प्लान कर रखा था, लेकिन अभी परसों ही जय शाह ने एक स्टेटमेंट दिया जिसमें उन्होंने ये कहा कि श्रेयस अय्यर और ईशान का कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करने का फैसला चीफ सिलेक्टर अजीत आगरकर का नहीं बल्कि उनका था। यानी उन्होंने छाती ठोक कर बोल दिया कि मैंने किया है दोनों लोगों को टर्मिनेट। लेकिन जय शाह को अंदाजा भी नहीं होगा कि ishan kishan उनको एक ही दिन के अंदर जवाब दे देंगे और इतना करारा जवाब देंगे कि इतना करारा तो आप लोग खिचड़ी के साथ पापड़ भी नहीं खाते हो। जो बिल्कुल ही भोले भगत है उनको ये मामला शुरू से समझाते हैं। बात है साल जनवरी की, जब Team India साउथ अफ्रीका में थी और ishan kishan ने वहां से मेंटल हेल्थ की बात बोलकर छुट्टी ली। यानी ये बोला कि उनको अपनी मेंटल हेल्थ दुरुस्त करने के लिए क्रिकेट से थोड़ा विराम चाहिए। बीसीसीआई ने उनकी बात मानी, लेकिन बाद में इंटरनेट पर एक वीडियो वायरल हुई जहां पर ईशान दुबई में पार्टी करते दिखाई दिए। बीसीसीआई वालों ने कहा कि ऐसे कैसे बेन स्टोक्स, हमें बता रहे हो कि मेंटल हेल्थ ठीक नहीं है, फिर पार्टी कर रहे हो। हालांकि मैं मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट नहीं हूं, लेकिन अगर कोई काउंसलर है तो बताएं, क्योंकि मेरे हिसाब से काफी बकवास बात थी। अगर मेंटल हेल्थ ठीक करने के लिए इंसान एंटरटेनमेंट का ही तो सहारा लेगा, है कि नहीं? अकेला कमरे में पड़ा रहेगा तो और ज्यादा खराब होगी मेंटल हेल्थ। लेकिन बीसीसीआई को यह बात पसंद नहीं आई। बार बार कहा गया कि डोमेस्टिक टूर्नामेंट खेलिए। डोमेस्टिक टूर्नामेंट खेलने के रूल पर बीसीसीआई बहुत सख्त थी, लेकिन ishan kishan ने कहा कि चार चवन्नी घोड़े पे और ऐसे रूल को रखूं पकोड़े पे, फिर इस पकौड़े को चाय के साथ शाम के नाश्ते में खा जाऊं। फिर बीसीसीआई ने ishan kishan से कहा कि नमक डालकर दही खट्टी बना लो और अगर नहीं मानना है हमारी रूल तो करियर की बत्ती बना लो।
क्या बात, ये बात है।
और इसी के साथ सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की लिस्ट जब अनाउंस हुई तो इसमें ishan kishan और श्रेयस अय्यर का नाम शामिल नहीं था। अब श्रेयस अय्यर को तो वापस आना ही था, क्योंकि गौतम जो कि कोलकाता के मेंटोर थे वो अय्यर से इंप्रेस्ड हुए थे आईपीएल के दौरान, इसलिए श्रेयस अय्यर ने श्रीलंका सीरीज में अपनी वापसी कर ली। लेकिन जिसका गॉडफादर नहीं होता उसको तो बल्ले से जवाब देना होता है, इसलिए ishan kishan का रास्ता कठिन था। लेकिन ishan kishan ने एक बार फिर कहा कि बल्ला ऐसा चलाऊंगा कि कमाल कर दूंगा और रन बनाऊंगा इतने कि बीसीसीआई के कांटे लाल कर दूंगा। वैसे कांटे मैंने बोला है, आप वही समझो जो <laughs> लाल किया है ishan kishan ने, क्योंकि बुच्ची बाबू टूर्नामेंट में झारखंड की कप्तानी करते हुए ईशान ने क्या कमाल परफॉर्मेंस दी है। मध्य प्रदेश के खिलाफ खेले गए मैच में पहली इनिंग में ईशान ने सेंचुरी लगाई और दूसरी में जब झारखंड की टीम मुश्किल में थी तब अट्ठावन गेंदों में not out इकतालीस रन बनाए और क्या बेहतरीन फिनिश किया है। झारखंड को जीतने के लिए बारह चाहिए थे जबकि सिर्फ दो विकेट बाकी थे। ईशान ने दो छक्के लगाकर दिखा दिया कि खिलाड़ी अगर झारखंड का है तो उसके लंबे बाल भी हैं और वो विकेट कीपर भी है और वो कप्तान भी है और वो मैच छक्का मार के स्टाइल में खत्म भी करता है, समझे। बुच्ची बाबू टूर्नामेंट में जिस तरीके का प्रदर्शन ishan kishan ने किया है, अचानक से उनके स्टॉक हाई हो गए। टी ट्वेंटी में ishan kishan ने वापसी के बाद से बहुत ज्यादा इंप्रेस नहीं किया और संजू का जिक्र तो हम रहने ही देते हैं, लेकिन क्योंकि अभी ईशान वापस आ गए और रोहित शर्मा से उनकी अच्छी खासी दोस्ती भी है, तो क्या आप अब उनकी इंडियन टीम में जगह देख रहे हो या फिर अभी तो अंगड़ाई है, ईशान के लिए आगे बहुत लड़ाई है? क्या लगता है आपको कमेंट करके बताना। हम आपसे मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ। चैनल सब्सक्राइब करना, Facebook पे देख रहे हो तो पेज को लाइक करना। Thank you for watching. जय हिंद।
Run Tantra.